Jai Mata di मित्रों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। मैं आपकी मित्र Anshu Gupta, astrologer, Vastu expert, palmist and numerologist. मित्रों, इस वीडियो के माध्यम से साल 2021 में Raksha bhandan का त्यौहार कब मनाया जाएगा, राखी बांधने का शुभ समय और तिथि बताई जाएगी, भद्रा व पंचक के विषय में भी बताया जाएगा। मित्रों, 2021 में Raksha bhandan कब मनाई जाएगी उसकी संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे दोनों चैनल Astrofriend Anshu और वंश एंड बेस्टीज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मित्रों, श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि को Raksha bhandan का त्यौहार मनाया जाता है। ये त्यौहार भाई बहन के प्यार का प्रतीक है। इस दिन बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती हैं और उनकी दीर्घायु की कामना करती हैं ताकि विपत्ति के दौरान भाई अपनी बहन की रक्षा कर सके। हिंदू पुराण के अनुसार महाभारत में पांडवों की पत्नी द्रौपदी ने भगवान कृष्ण की कलाई पर बहते खून को रोकने के लिए अपनी साड़ी का किनारा फाड़कर बांधा था। इस प्रकार उन दोनों के बीच में भाई बहन का बंधन विकसित हुआ और भगवान कृष्ण ने भी उनकी रक्षा का वचन दिया। इस दिन ब्राह्मण अपने जनेऊ बदलते हैं और जिन बहनों के भाई नहीं हैं उन्हें निराश होने की आवश्यकता नहीं है। भगवान कृष्ण और आपके अपने इष्ट को बांध राखी बांधकर आप Raksha bhandan का त्यौहार मना सकती हैं। आपको बता दें कि साल 2021 में Raksha bhandan का त्यौहार बाईस अगस्त दिन रविवार को मनाया जाएगा। इस दिन पूर्णिमा तिथि है। इस दिन पूर्णिमा तिथि 21 अगस्त 2021 को शाम को 7 बजे शुरू होगी और पूर्णिमा तिथि 22 अगस्त 2021 को शाम को पाँच बजकर इकतीस मिनट पर समाप्त होगी। तो मित्रों, राखी बांधने का शुभ मुहूर्त सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट से शाम के पाँच बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा और इस दिन भद्रा तिथि भी है। तो भद्रा तिथि 22 अगस्त को छः बजकर पंद्रह मिनट पर समाप्त होगी सुबह। तो भद्रा तिथि के समय पे राखी बांधी नहीं जाती है। आपको ध्यान रखना है कि भद्रा काल में भाई को राखी ना बांधे। भद्रा काल बहुत ही अशुभ समय माना जाता है। इस दिन से पंचक भी शुरू हो रहे हैं। पंचक 22 तारीख को सुबह साढ़े आठ बजे से शुरू होकर 26 अगस्त सुबह ग्यारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेंगे। पंचक में राखी का त्यौहार मनाया जा सकता है, पर कोई और अन्य शुभ कार्य करना वर्जित है।
राखी के दिन बहनें भाई को राखी बांधते समय पानी वाला नारियल हाथ में ज़रूर दें। राखी के समय बहनें जो मिठाई भाई को खिलाती हैं वे सफ़ेद और काली नहीं होनी चाहिए, जैसे खोए की बर्फ़ी ना हो और काले गुलाब जामुन ना हो, इनको अशुभ माना जाता है। बहनें भाई के घर जाते समय समय का ध्यान ज़रूर रखें। अपने घर से कभी भी पौने के समय पर ना निकलें। ऐसे में भाई और बहन के लिए दोनों के लिए परेशानी हो सकती है। बहन व भाई इस दिन काले व नीले रंग के वस्त्र ना धारण करें, क्योंकि काले व नीले वस्त्र धारण करने से अशुभता आती है। हो सके तो इस दिन पीला, हरा, लाल इस रंग के वस्त्र धारण करें। भाई बहन को इस दिन एक साथ बैठकर भोजन ग्रहण करना चाहिए और भाई बहन एक दूसरे की मंगल कामना की प्रार्थना करें। ऐसा करने से भाई और बहन के जीवन में आने वाले सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। इस प्रकार आप रक्षाबंधन का त्यौहार शुभ मुहूर्त में मना सकते हैं। तो मित्रों, अब मैं आपको वो उपाय बताऊंगी जिसको करने से यदि आपके जीवन में कोई भी परेशानी आ रही है, चाहे वो व्यापार की हो, प्रमोशन की हो, यदि आप रक्षाबंधन वाले दिन इन उपाय को करते हैं तो बहन के स्नेह और प्यार और आशीर्वाद की वजह से आपके जीवन में आने वाली सभी बाधाएं और परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो वो उपाय क्या है? सबसे पहले आप यदि व्यापार में परेशानी आ रही है या आपकी कोई प्रमोशन रुकी हुई है तो इस दिन रक्षाबंधन के दिन आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। बहनों से रक्षाबंधन के समय द्वार पुजवाएं, यानी कि चौखट पर जल छिड़के, स्वास्तिक बनाएं, सेवई से पूजा करें और उसके बदले में आप बहन को यथाशक्ति दक्षिणा दें। भाई के लिए जो राखी बहन खरीद रही है उस पर विशेष तौर पर ध्यान दें। वह राखी नाजुक नहीं होनी चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि राखी बांधते बांधते वह राखी टूट जाए, तो ऐसा अशुभ संकेत माना जाता है कि भाई के जीवन में परेशानियां आ जाती हैं। तो राखी खरीदते समय ध्यान दें कि वह राखी नाजुक नहीं होनी चाहिए, राखी काले रंग की भी नहीं होनी चाहिए, राखी प्लास्टिक की भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यदि प्लास्टिक की राखी यूज़ करते हैं तो भी भाई के जीवन में राहु और केतु से संबंधित परेशानियां शुरू हो जाती हैं। कोशिश करें जो आप राखी अपने भाई के लिए खरीद रहे हैं वह रुद्राक्ष की हो, मौली की हो, उस पर ओम बना हो, स्वास्तिक बना हो, ऐसी राखियाँ शुभता का संकेत देती हैं। तो ऐसी राखियाँ अपने भाई के लिए ज़रूर खरीदें। भाई के घर राखी के साथ बहनें रोली, मोली, अक्षत। अक्षत जानते हैं ना आप? अक्षत कहते हैं साबुत चावल को, जो क्षतिग्रस्त ना हो यानी कि टूटा ना हो। तो अक्षत और मिठाई ज़रूर लेकर जाएं। मिठाई आप पीले रंग की खरीदें तो बहुत अच्छा है। और जो आप अक्षत लेके जा रहे हैं अपने भाई के लिए, उन्हें भी हल्दी से पीला कर लें, तो ये एक शुभ संकेत होता है। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा आपको और आपके भाई को अवश्य मिलती है। भाई को राखी बांधते समय ज़मीन पर लाल रंग का आसन बिछाएं, जिस पर आप बैठें और एक आसन पे भाई को बैठाएं। भाई को आप जिस थाली में राखी डाल के बांध रही हैं उसमें दिया जलाएं और भाई को एक जल यानी कि पानी वाला नारियल सीधे हाथ में दें और उसी हाथ पर राखी बांधें और भाई की मंगल कामना व तरक्की की प्रार्थना करें, क्योंकि व्यापार का अधिपति बुध ग्रह होता है और बुध यानी कि बुआ, बहन और बेटी। यदि आपके लिए बुआ, बहन और बेटी मंगल कामना की प्रार्थना करती हैं तो वह भाई हमेशा जीवन में तरक्की करता है। जितना बहन और बुआ और बेटी आपसे प्रसन्न रहेंगी, उतना ही आप अपने व्यापार और नौकरी में तरक्की करेंगे। जिस घर में बुआ, बहन और बेटी का अपमान होता है, वहाँ से माँ लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं और वहाँ पर खुशियाँ ज़्यादा समय के लिए नहीं रह पाती हैं। तो ध्यान रखें, कभी भी बहन, बेटी और बुआ को नाराज़ ना करें, हमेशा उनका मान सम्मान और आदर करें। तो मित्रों, आशा करती हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप किसी विषय पर जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। मित्रों, आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम और फेसबुक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। मित्रों, मेरे दोनों YouTube channel Astrofriend Anshu और वंशन बेस्टीज़ को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक करें, जिससे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Jai Mata di, आपका दिन शुभ हो।